हेलो रिवान वेलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल फार्मरोक्स के यूटूब एजूकेसनल चैनल में आपका स्वागत है आज की वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे एपेटाइट स्टेम्विलंट्स के बारे में एपेटाइट स्टेम्विलंट्स म कर रहे है डिटेल फार्माकोलोजिकल स्टडी और ड्रग एक्टिंग और गेस्ट्रो इंटेस्टेनल ट्रेक और उसमें आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एपेटाइट स्टिमुलेंट तो सीखते हैं डिटेल में अबाउट द्यार फार्माकोलोजी और जानेंगे कि किस तर से ये मेडिकेशन अपनी मिकिने जह अफ एक्सन देती है वो सब सीखते है ये वीडियो लेक्चर के अंदर आफे एपेटाइट स्टिमुलेंट्स तो एक्सपर्ट लेक्चर बायमर सर असिस्टम प्रोफेसर और फाउंडर ऑफार्मारॉक्स थेंक्यू फर भी इन वन लेक आपके पास एंडरोड फॉन है तो डाउनलोड करिए फार्मारॉक्स का एंडरोड अप्लीकिसन गूगल प्ले स्टोर से और अगर आपके पास आइप स्टोर पर सीब इसको डाउनलोड कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्सन बॉक्स में मिल जाएगी तो अब सबसे पहले concept समझे एपेटाइट stimulants के बारे में तो एपेटाइट stimulants मतलब की ऐसे medicines की जो आपको भूख लगने में मदद करती है तो उनका basic concept यही है के भूख लगने में मदद करने वाली दवाईया मतलब एपेटाइट stimulant तो उनका जो एक दूसरा नाम है that is orexigenic की जिनको orexigenic भी कहा जाता है और appetite stimulant is a drug, hormone or compound that increases the appetite and may induce hyperphysia मतलब की यह medication drugs के तौर बे भी काम करती है कुछ एसी hormone से और ऐसे compound की जो आपकी भूख लगने में help करती है और उनको दूसरे वाड़िक के अंदर orexigenic भी कहा जाता है तो hyperphysia वो induce करती है उसका मतलब यह है कि they produce the strong sensation of hunger यह point समझ यह कि यह medication जब कोई person लेता है तो उसके अंदर strong sensation produce होते है about the hunger और desire to eat after taking this medication कि जब कोई person यह medication लेता है तो यह आप यह जो आप देख रहे है clipart के अंदर उसके according to यह person को फिर यह medication लेने के बाद खाना खाने का मन होता है तो भूक लगने में यह medication जो है वो आपकी मदद करता है आपकी help करता है और आपके body के अंदर जो भूक लगने की जो sensation है hunger के sensation है और जो desire है कुछ खाना खाने की वो enhance करेगी यह medication की जिसके करन उनको appetite stimulant कहा जाता है तो उसके examples देखते हैं तो medications के अंदर हम देखें tablets के अंदर तो dronabinol के जो tablet यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो marinol यह जो brand है तो dronabinol के tablet as well as यह जो capsules available होते हैं market में वो appetite stimulant के तोर पर काम करते हैं फिर magastrol acetate magastrol acetate का यह tablet के जिसके strength है 40 mg तो यह भी एक powerful appetite stimulant के तोर पर काम करता है फिर oxandrolon कि जिसके tablet है यहाँ पर देख सकते है 10 mg कि जो Bayer का यह famous product से product है oxandrolon तो वो भी appetite stimulant है फिर other medications के अंदर हम देखें तो mitrazepine है prednisolone and dexamethasone फिर supplements जैसे की zinc है vitamin B1 है and omega 3 fatty acid भी appetite stimulant का काम करते है तो अब जानना जरूरी है उनके basic use क्या है तो सबसे पहले basic use हम समझे तो they are used to treat anorexia तो anorexia आपको पता है कि medical term है for the loss of appetite कि यहाँ पे देखिए यह clip art के अंदर कि यह जो person है उसके सामने काफी सरी यह food air varieties है but उसको वो खाने का मन नहीं हो रहा है तो उसका मतलब यह है कि उसको anorexia है loss of appetite जो हम कहते है भूख न लगने की बिमारी हुई है उसको तो ऐसे patient की जिनको भूख नहीं लगती loss of appetite मतलब कि anorexia है उनको यह medication prescribe किये जाते है तो anorexia means a loss of appetite or inability to eat आपकी भूख कम हो जाती है या फिर खाना सामने होने के बावजुद आपको ऐसे desire नहीं होती वो खाने की inability to eat and it can be a symptom of various diseases बहुत सारी ऐसे कुछ diseases होती है कि वो जब जो कि आपको हुई है तो उनके दोरान या फिर वो disease का क्योर होने के बाद भी कई बार आपको भूख नहीं लगती loss of appetite फिल होता है खाने का मन नहीं होता है उसके desire कम हो जाती है तो उस वक्त ये medications आपको help करते है to treat the condition of anorexia so this medication enhance the appetite and treat the condition of anorexia तो अब सभी के बारे में detail में सीखते है उनके mechanism के कौन से class के है ये कौन से mechanism involved होती है और उनके side effect तो सबसे पहले जो है वो है dronobinol कि जो एक cannabinoid है तो ये है उसका main class कि कौन से class की ये medication है कि ये आपको multiple choice questions के लिए याद रखना है वाईवास के लिए याद रखना है theory based exam के लिए याद रखना है तो it is a cannabinoid and possess anti-emetic property तो dronobinol के पास anti-emetic property भी है कि जो nausea and vomiting को prevent and treat करने के लिए use कर दी है and act by stimulating the CB1 receptor की जो हम cannabinoid 1 receptor कहते है उनको ये stimulate करता है और जिनके करण appetite भी stimulate होती है और साथो साथ nausea vomiting के जो center भी inhibit होते है और nausea vomiting भी treat होगी it can also stimulate the appetite and use for AIDS with anorexia कि AIDS के अंदर AIDS का जो patient है और उसको समझो की anorexia का problem है कि उसको भूक नहीं लग रही खाना खाने का मन नहीं हो रहा तो उस वक्त उसको ड्रोना बिन ओल की ये जो capsule से वो prescribe किया जाते है कि जिसकी strength आप देख सकते है 5 mg तो ये 5 mg का एक version देख सकते है this is also of 10 mg और ये तीसरा जो है 2.5 mg का capsules देख सकते है तो उसके side effects जाने तो confusion होता है dizziness and drossiness hallucination and low mood तो ये सब उसके common कुछ side effect है कि जिसको हम कहते है कि drossiness फिल होना ये tablets लेने के बाद dizziness जैसा फिल होता है नीन दाती है drossiness फिल होता है confusion रहता है कई बार आपको hallucination होते है and जो mood है वो low हो जाता है तो ये कुछ side effects develop होते हैं after taking this drodambinol उसके बाद हम जमजे magastrol जो acetate है तो it is a progesterone based medication कि जो हमने बात कि थी कि ये appetite stimulant में कुछ drug से कुछ इसे हॉर्मोन से कुछ supplements वगेरा है कि जो आपको help करते है appetite को stimulant करवाने में तो जो magastrol की जो हम बात करते हैं magastrol is a progesterone ये progesterone है and doctor prescribed to boost appetite in people with anorexia, cancer, HIV और AIDS, कि कई बार HIV AIDS के अंदर, cancer के अंदर patient को भूख नहीं लगती भूख फिर appetite loss हो जाती है तो उसको treat करने के लिए भी magastrol acetate जो है वो use होता है और उसके जो strength है वो 40 mg के आप यहाँ पर देख सकते हैं कि magastrol acetate tablet इस पर आप जिसकी strength है 40 mg उसके कुछ side effects हम देखें the side effects of this magastrol acetate include the stomach upset, mood changes and sleep problems serious reactions due to the fluid build up in the tissues onset or worsening of diabetes and blood clot तो यहाँ पर जो है वो कुछ common side effect है कि जैसे stomach upset होता है mood changes होते है sleep problem होना यह सब उसके common side effect है बट जो serious side effects के हम बात करें तो swelling होना due to fluid build up in tissues and onset or worsening of diabetes and blood clot भी हो सकता है तो यह कुछ उसके serious side effect भी develop होते है तो अगर आपको यह medication लेने के बाद यह से कोई side effects आपको feel हो रहे है तो तुरंत आपको pharmacist या फिर आपके healthcare provider contact करके तुरंत आपका medication जो है वो change करवाना चाहिए फिर तूसरा जो है that is oxandrolon तो oxandrolon जो है वो steroid है oral steroid that help in people to gain the weight after the surgery trauma and chronic infection तो जो appetite stimulant है उसका एक वार यूज रहता है कि वो आपको weight gain करवाने में help करते हैं कि anorexia जब किसी को होता है loss of appetite होती है तो उस वग जो weight है वो काफे reduce होता है तो reduce हुआ weight को increase करवाने के लिए ये medication जो है वो helpful साबित होती है कि oxandrolon जो है वो आपका weight gain करवाता है और ये steroid glass का medication है तो यहा पर जो आप उसके tablet देखो तो 10 mg की strength में वो available होते है और उसका famous manufacture है ये bear the most common side effect और oxandrolon includes the acne changes in sexual desire deepening voice excessive hair growth मतलब कि ये medication लेने के बाद आपको acne हो सकता है sexual desires change हो सकती है deepening voice excessive hair growth hair growth increase हो सकता है menstrual cycle को irregular कर सकता है mood changes करवा सकता है आपको और stomach upset तो ये सब जो side effects develop होते है after taking this oxandrolon आगे सिखते हैं इसके बारे में दुसरे जो medication है appetite stimulants के अंदर तो other medications तो हमारे पास ये तीन FDA approval medication तो है एक है magastrol acetate दूसरा हमारे पास है axandrolon and त्रीसरा है that is dronabinol तो ये तीन हमारे पास option है कि जो FDA approval है but कुछ ऐसे medication भी है कि जिनके side effects के तौर पे adverse effect के तौर पे appetite जो है वो increase होती है some other medication है side effect of increasing appetite तो वो हम देखे तो off-label वो कई बार prescribe किया जाते है patient को जिसके example है कि anti-depression जैसे कि mitrazepine तो mitrazepine जो है वो वैसे तो anti-depression drug है main category है उसकी anti-depression but जब कोई anti-depression का person ये mitrazepine anti-depression के तौर पे use करता है तो उसको side effect के तौर पे उसकी appetite जो है वो increase होती है फिर जो कुछ corticosteroids है जैसे कि prednisolone है dexamethasone है वो भी जब कोई person लेता है तो side effect के तौर पे वो medicines खाने के बाद आपकी appetite जो है वो आपकी hunger है वो enhance होती है increase होती है फिर बात आती है supplements की कुछ ऐसे supplements की जिसके अंदर हम देखे या पे तो zinc है vitamin B1 की जिसको हम thymine कहते है तो वो आपकी appetite जो है वो enhance करवाते है increase the appetite तो यह हो गया vitamin तो B1 जो है वो हम जानते कि वो vitamin है and zinc के जो mineral है तो यसे यह minerals and vitamins भी जरूरत होती है इसलिए आप देखो कई बार जब आपको भूख नहीं लगती और ऐसे complications होते है तो आपके health care provider आपके doctor या फिर pharmacist आपको ये multi vitamins के syrup देते कि जिसके अंदर vitamin A, B है B1 है B2, B5 B6, B12 सभी multi vitamin A साथ में minerals के अंदर zinc and iron भी है तो ये जो supplements होते है वो भी आपकी बूख लगने में help करते है appetite को enhance करते है however this usually only work in person has a deficiency in this nutrient बट ये तभी काम करेगी कि जब आपको zinc की deficiency है आपके body के अंदर B1 की deficiency है और उसके करण आपको समझो कि भूख नहीं लगती तो उस वाक्त ये multi vitamin syrup या फिर zinc and vitamin B1 containing syrup आपके लिए काफी फाइदे मन साबित होता है कुछ अदर supplements देखे जैसे की omega 3 fatty acid में also boost and increase the appetite तो आपको ऐसे food वगेरा select करने चाहिए कि जिसके अंदर omega 3 fatty acid हो तो इस तरह से आप अपना nutrition and diet setup करके भी appetite जो है वो stimulate करवा सकते है increase करवा सकते कि जिससे book भी आपको लगे और समझे कि weight reduce हो गए आपका काफी reduce weight है तो appetite stimulant लेने के बाद आप जो है वो weight gain भी करवा सकते है तो यह था special lecture about the appetite stimulant get our lecture notes and pdf on pharma rocks app कि जो आपका affordable price में मिलेंगे study material pdf file thank you for watching join कर सकते है whatsapp group कि यह 9426 on whatsapp helpline number है join कर सकते है various courses on app pharma rocks कि जहापे study material है test series भी है video lectures भी है and you can ask on a query also तो link आपको description box में मिल जाएगी android app on google play apple iPhone app on app store thank you for attending this lecture good luck and all the best